Hello friends, welcome back to my channel. अगर आप नए नए आइडिया चाहते हैं खूबसूरत सा बनाना और कम समय में इजी वे में, तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करेंगे। और वीडियो अच्छा लगेगा तो कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। तो चलिए आज मैं आपको comb hanger सिखाऊंगी। ये वेस्ट मैक्रम से है। अगर आपके पास पड़ा हुआ है मैक्रम तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, ऐसे फ्रेश मैक्रम से भी बना सकते हैं। मेरे पास कुछ वेस्ट मैक्रम थे, मैं उसका यूज़ कर लिया। इसके लिए क्या क्या मटेरियल का रिक्वायरमेंट है वो मैं आपको बता दूं। इस तरह से आप जो भी कलर कॉम्बिनेशन चाहेंगे आप बना सकते हैं। मेरे पास ये दो कलर और एक ये येलो मैंने यूज़ किया है। मेजरिंग टेप, लाइटर, कुछ मैंने इस तरह से मटका बीड्स का यूज़ किया है और कुछ हैंगिंग बेल चाहिए आपको इस तरह से। तो चलिए बनाना स्टार्ट। और एक ये रिंग लिया है और एक ये बेंजल लिया है। आपके पास अवेलेबल हो दोनों रिंग चाहे तो ये बेंजल भी ले सकते हैं, वेस्ट बेंजल है उसका यूज़ करेंगे। सबसे पहले मैंने इसका 40 सेंटीमीटर का इस तरह से सिंगल कलर भी बना सकते हैं, डबल भी बना सकते हैं। मैं डबल का यूज़ कर रही हूँ। इस तरह से 40 सेंटीमीटर, ये देख रहे होंगे ये 40 है। इसको कट कर लेना है। अब इसको हमको खोलना है। एक तो बहुत ही पतला खुलता है और एक और उससे थोड़ा सा हैवी। तो ये हैवी वाला खोलना है हमको, एकदम पतले वाले नहीं लेने हैं। ये देखिए इस तरह से, और ये क्योंकि एक में एकदम बहुत पतला हो जाता है तो इस तरह का खोलना है हमें और इसको पूरा खोल लेना है। ये देखिए, एक देखिए ये हल्की खुल जाती है, इस तरह की नहीं, हमको ये वाले खोलने हैं। इसी तरह से इसका भी इजीली खुल जाता है। ये हो गया। अब इसको हम टोटल जो है 50 60 जितना मोटा रखना चाहें आप उसका यूज़ कर सकते हैं। मैंने 70 के आसपास इस तरह का लिया है। ये जो कॉर्ड है दोनों मिला के 35 35 रख सकते हैं, जिस तरह से आपको आप सिंगल भी रख सकते हैं। तो इतना कॉर्ड चाहिए इसके लिए। ये देखिए मैंने इस तरह से खोल के इसे रखा है। इसका मिडिल में लेना है और उसके बाद इसको हम बेंजल में इस तरह से डालेंगे। ये देखिए इस तरह से। उसके बाद ये लंबाई इसकी आ रही है। अब आपको इसका जितना भी है आप इसकी विड्थ रखना चाहें आप उस हिसाब से इस कॉर्ड को बढ़ा सकते हैं। इसके बाद मैंने इस कलर का कॉर्ड जो है 20 कॉर्ड लिया है, 1-1 मीटर का, इसका यूज़ करेंगे हम। ये भी इसी तरह से इसमें इंटर करेंगे और इसका मिडिल पार्ट आपको लेके आना है। टोटल कॉर्ड को अच्छे से खींच लेंगे इस तरह से, जिससे सारे कॉर्ड अरेंज हो जाए। मैंने इससे पहले भी ये नॉट बनाना सिखाया है। चलिए देखिए किस तरह से बनाते हैं। 2 कॉर्ड लेना है, उसके बाद इस तरह से, फिर ये, उसके बाद ऐसे, फिर ये कॉर्ड को इसमें फर्स्ट ये, फिर इसको ऐसे, इसी तरह से टोटल not को हमको कंप्लीट करना है। एक राउंड कंप्लीट करके उसके बाद दिखाएंगे कि बीड्स इसमें हम कैसे लगाते हैं।
ये देखिए टोटल मैंने कंप्लीट कर लिया इसको पूरा राउंड। ये देखिए इस तरह से। अब बीड्स लगाना आपको बताते हैं। ये जो दो फॉर्म किए हैं यूनिट, उसके बीच में ये दोनों कॉर्ड लेकर के और इसमें हमको बीड्स लगाना है। ये मटका बीड मैंने यूज़ किया है इसमें। हर दो कॉर्ड के बीच में इस तरह से आपको लगाना है। ये दो नॉट है, दोनों नॉट के बीच का दोनों कॉर्ड लेकर के और उसके बाद इसमें बीड्स लगाने। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि मैंने 20 कॉर्ड्स लिया, लेकिन कॉर्ड्स कुछ ज़्यादा है। मेन है इसकी जो आपकी ये है गोलाई है, जितना ज़्यादा लेंगे तब ये बीड्स ज़्यादा है, इसलिए मैंने इसको फिर 12 कर दिया इसको। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं बता दूंगी कि कितने कॉर्ड्स का मैंने यूज़ किया है। ऐसे मैं बता रही हूँ कि इसमें 12 भी यूज़ किया, उस समय 20 मैंने कहा था, ये 1-1 मीटर का कॉर्ड लिया है, लेकिन ये 12 भी है। तो इस तरह से इसको दो के बीच में, और उसके बाद फिर हमको इन दोनों के एक एक कॉर्ड को लेकर के इसी तरह का not form करना है। ये not form करना मैंने इससे पहले भी बताया है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से टोटल इसका हम सर्कल फॉर्म कर लेंगे, इस तरह से बना लेंगे। और ये 6 या 8 जितनी आप इसके ये कर सकते हैं, 6 या 8। ये मैं पूरा टोटल करने के बाद आपको दिखाऊंगी कि कितना हाइट तक रख के उसके बाद फिर इस रिंग का यूज़ करेंगे हम और हैंगिंग बेल लगाएंगे। इस तरह से नॉट्स फॉर्म करते जाना है। देखिए ये तो ये दो लगा दिया और उसके बाद फिर इसको एक लेना है, एक इसमें से लेना है।
इस तरह टोटल राउंड कंप्लीट करके 6 to 8 line में कंप्लीट करके लेके आती हूँ। ये देखिए मैंने 6 राउंड कंप्लीट किया, 1 2 3 4 5 6। ये आप इसकी हाइट और रखना चाहते हैं तो नहीं तो 5 6 ये राउंड पे भी ये अच्छा लगता है। इससे पहले मैंने रिंग थोड़ी बड़ी साइज़ की ली थी क्योंकि कॉर्ड मैंने 20 आपको बताया था, लेकिन फिर कॉर्ड मैंने 12 कर दिया, तो इसलिए ये रिंग जो है छोटी है इस साइज़ की। इसके बीच में हमको इसको अटैच करना है। सबसे पहले नीचे के पोर्शन को आप ये, उसके बाद इसमें अटैच करेंगे और ये टोटल रिंग के अंदर इसको भी हमको कर लेना है। अटैच करना भी बताया है, फिर आप देखिए कि इसको कैसे अटैच करते हैं। डबल रैप करना है ईच कॉर्ड को। ये देखिए टोटल कॉर्ड की रैपिंग होगी। अब एक हाइट तक आप रख के इसका कटिंग कर देंगे और उसके बाद हैंगिंग बेल लगाएंगे इस तरह से। ये देखिए इस हाइट तक सारे बेल्स को लगा देते हैं। लगा करके फिर दिखाते हैं कि ये कितना खूबसूरत। ये देखिए बेल लगा के मैंने रेडी कर लिया और ये खूबसूरत सी आपकी comb hanger रेडी हो गई। ये देखिए अब इसको भी रैप करना मैं बताऊंगी डबल कलर से।
ये देखिए टोटल हमने इसको हैंगिंग बेल लगा के रेडी कर लिया। अब इस रिंग को रैप करना है। आप चाहें तो सिंगल कलर के कॉर्ड से रैप कर सकते हैं। मैंने ये देखिए दो कलर का इस तरह से अटैच कर लिया है। इससे पहले भी अटैच करना मैंने बताया है। इसको अटैच कर लिए। अब इसके बाद हम इसको रैप करेंगे इस तरह से। और वन साइड से ही जो हम लोग नॉट लगाते हैं ना, तो उसी को वन साइड से, ये देखिए इस साइड से और ये ऊपर से टोटल रैप इसी तरह से हम कर लेंगे। और ये देखिए दो कलर से कितना खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए टोटल रैप हो गया। अब इसके बाद इसको कट करके यहाँ पे स्टिक कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से इसको रेडी कर लिया। दो कलर का मैंने यूज़ किया था मैक्रम, इसलिए मैंने इस तरह से दो कलर से, आप चाहें तो येलो कलर से या ब्लू कलर से जिससे रैप करना चाहें। ये देखिए आपकी खूबसूरत सी comb hanger रेडी हो गई। कितना खूबसूरत लग रहा है ये, इस तरह से देखिए। हैंग करने के बाद और भी खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए आप, इस तरह से आपकी comb hanger रेडी हो गई। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो ढेर सारा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks, bye and take care.